हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bankingupdate में। I hope कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आरआरबी पीओ का प्री रिजल्ट और आरआरबी क्लर्क का प्री रिजल्ट दोस्तों हमारे सामने आ चुका है। काफ़ी सारे कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ और बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका सिलेक्शन नहीं भी हुआ। अब जिनका सिलेक्शन आरआरबी के प्री में, चाहे आप कह सकते हो आरआरबी पीओ में उनका निकल गया हो या फिर क्लर्क निकल गया हो या फिर दोनों में से कोई एक एग्ज़ाम जैसे उनका क्लियर हुआ है, तो वो तो अपनी मेंस को लेकर प्रिपरेशन स्टार्ट कर चुके हैं। और आप सभी को मालूम है कि जो आरआरबी क्लर्क का मेंस एग्ज़ाम है, पीओ का मेंस एग्ज़ाम है और IBPS Clerk का मेंस एग्ज़ाम है, उन तीनों जो आपके मेंस एग्ज़ाम की डेट्स है उसमें ज़्यादा आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। तो अब सवाल यह है कि जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है उन सभी की उम्मीदें सिर्फ और सिर्फ IBPS Clerk पर, अभी तो जैसे IBPS Clerk के रिजल्ट पर है। और काफ़ी सारे कैंडिडेट कह रहे हैं कि सर हमारा आरआरबी में तो नहीं हुआ, ना ही पीओ में हुआ, ना ही क्लर्क में हुआ, तो IBPS Clerk में हमारे चांस बन सकते हैं सर, तो कब तक हमारे सामने रिजल्ट हमको देखने को मिलेगा? तो जैसा कि IBPS Clerk की मेंस की जो डेट है वो हमारी 8 अक्टूबर है, आप सभी को मालूम है। और इसका जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट है वो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं 22 सितंबर के नियर अराउंड तक, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो तकरीबन 20 दिन पहले तक तो रिजल्ट हमको देखने को मिला ही मिला है, ठीक है। चाहे आरआरबी की बात कर लें, पीओ की, चाहे क्लर्क की बात कर लें, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करें तो 21 से 22 सितंबर के नियर अराउंड तक आपको IBPS Clerk का जो प्री का रिजल्ट है वो आपको देखने को मिलेगा। बाकी साथ ही साथ IBPS Clerk में आपके क्या अटैम्प्ट रहे आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। जैसे ही कोई भी अपडेट आती है आप सभी को चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। Thank you, have a nice day.